हलो दोस्तों कैसे हैं आप हमारे यूटूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हम आपको क्लास सेवन्थ का दा लिटिल बर्डी छोटा पच्छी एक छोटा पच्छी अपनी मां से क्या वारतलाब करता है और उसकी मां क्या जबाब देती हैं उसके बारे में हम आपको पढ़ाएंगे तो चलिए ध्यान से देखते हैं लिटिल बर्डी लिटिल माने छोटा बर्डी माने पच्छी चैप्टर है आपका पैराग्राप ध्यान से देखिए वाट डज लिटिल बर्डी से वाट मने क्या डज लिटिल बर्डी से एक छोटा पच्छी क्या कह कहता है इन हर नेस्ट आइट पीप आफ डे दिन के समय अपने घोसले में जहांक करके लेट मी फ्लाई मतलब मुझे उड़ने दो सेज लिटल बर्डी छोटा पच्छी कहता है मदर अपनी माता से लेट मी फ्लाई अवे मुझे उड़ने दो अब आगे देखिए यहां से बर्डी रेस्ट ए लिटल लांगर छोटा पच्छी थोड़ा अराम करने के बाद तिल दा लिटल विंग्स आर स्ट्रांगर मतलब उसकी माता जबाब देती हैं कि हे छोटे पच्छी थोड़ा आवर अराम कर लो तिल दा लिटिल विंग्स और स्ट्रोंगर मतलब जब तक कि तुम्हारे छोटे पंख मजबूत ना हो जाएं इस परकार सी रिस्ट ए लिटिल लांगर वह थोड़ा आराम करता है दिन सी फ्लाइज अवे तब फिर तुम उड़ना इस परकार वह थोड़ा आराम करने के बाद दिन सी फ्लाइज अवे तब तुम पूना उड़ना या उड़ने की कोशिस करना तो आगे फिर छोटा पच्छी क्या कहता है वाट ड़ज लिटिल बेबी से एक छोटा पच्छी क्या कहता है इन हर बेड एट पी पापडे अपने बिष्टर में रह करके बेबी सेज छोटा पच्छी कहता है लाइक लिटिल बरडी एक छोटी पच्छे की तरह लेट मी राइज अट फ्लाइ अवे अब मुझे उठना है या उपर उठना है और उड़ना है उसकी मा उतर देती है बेबी स्लीब बच्छी थोड़ा और अराम कर लो ए लिटिल लांगर थोड़े समय के लिए पिल दा लिटिल लिम्स और स्टांगर जब तक कि आपके छोटे हाथ पैर मजबूत नहों जाए लिम्स माने यहां से अर्थ होगा हाथ पैर से और स्टांगर मतलब मजबूत नहों जाए इफ यदि सी स्लीब से लिटिल लांगर यदि तुम थोड़ा अराम कर लेते हो तो बेबी टू सैल फ्लाई अवे तब तुम उड़ने की कोशिश कर लोगे यदि तुम थोड़ा अराम कर लेते हो थोड़ा रिस्ट कर लेते हो तब तुम उड़ने उड़ सको गे अलफर्ड लार्ट टैनिसन इसके राइटर है